न्यूस प्लस चैनल की सीधी बात में आप सबका स्वागत है मैं हूँ जीतू भाई पंडिया पिछले सब्ता भारत की सर्वच्च अदालत ने कॉंग्रेस यूपिय की सरकार को एक सीधा सवाल किया सर्वच्च अदालत के न्याय मुर्ति ने कहा कि क्या भारत सरकार भारत और लंका के बीच में जो राम सेतू के नाम से जाना जाता है जीसे हिंदू ये मानते है कि राम ने जब लंका पर चड़ाई की थी तब वो पुल बनाया था उसे राष्ट्रियस मारक गोशित करना चाहती है या नहीं करना चाहती है सुप्रवन्यम स्वामी ने सुप्रीम कोट में एक याचिका लगाई है और ये याचिका में मांग की गई है कि इसे तोड़ा न जाए एक स्कीम बनाई थी वो स्कीम के अनुसार भारत के जो पुर्वबस्चिम की नारे है वहाँ से जो जहाज दरियाई जहाज जो आते जाते हैं उसे लंका का राउंड लेके लंका को लंका से घूम के आना पड़ता है क्योंकि बीच में जो दरिया है बीच में जो सागर है वो उसकी गहराई बहुत काम है तो बड़े जाज का आना जना मुम्किन नहीं है और मुझे बहुत दुख होता है सर्मिंद की अनुभव करता हूं जब मैंने सुना कि सो करोड हिंदू वाले इस देश में हमारी सरकार ने सुप्रिम कोड को कहा कि हम उस पे कोई जवाब देना नहीं चाहते है ना ही हम उसे राष्ट्रियस मारक गोशित करना चाहते है ना भी कहना चाहते है कि हम इसे राष्ट्रियस मारक नहीं माते है बड़ी मायूसी की बात है कभी-कभी ये एसास होता है कि ये देश में हम जो सोक करोड हिंदू है उसकी कोई हस्ती है या नहीं है हमारा कोई समू है या नहीं है हम कोई धर्म है या नहीं है हमारा कोई समाज है या नहीं है हम क्या है आखिये में केसे मेरी समझ में ये नहीं आता है कि केसे सो करोड हिंदूओं के देश में सरकार हिंदूओं की बहुत बड़ी आस्ता जिस पर है राम सेतुमत पर सब हिंदू मानते हैं कि भगवान राम ने नंगा जाने के लिए एक पूल बनाया और वो आज दरिया के अंदर पड़ा हुआ है जिससे हम राम सेतु केते हैं सरकार ने सो करोड हिंदूओं की भावनाओं को ठेश पहुचाते हुए एक उन्निस या अठ्राप बीस सांसंद वाले पता नहीं मुझे एकज़र्ट फिकर नहीं बता पा रहा हूँ मर मीज से जादा तो नहीं है के सांसंद वो करुणा निधी के कहने पर दबाव में सो करोड हिंदूओं की छाती पे उन्होंने गाव किया है दुनिया में कोई देश से जानी होगा अमेरिका चाहे कितना भी फ्रीश केट है वहाँ आप ख्रिश्च्यानिटी की जो ओरिजिनल फेथ है उसे गाव करें इसा कोई प्रस्ताव पास नहीं कर सकते कोई व्यक्ति के बात नहीं कर रहा हूँ कोई व्यक्ति किसी के बारे में कुछ कह सकता है वहाँ बहुत जादा फ्रीड़म है मर सरकार कभी ये सोच भी नहीं सकती कि एसा बयान दे अमेरिका की या इंगलेंड की या उरोप की कोई सरकार ये बयान दे सके कि इसुख्रिस कब पेदा हुए थे उसका हमारे पास इत्यास नहीं है इसुख्रिस को जब सुली पे चड़ाया गया और चार दिन के बाद वो फिर जिन्दा हुए उसके कोई प्रूफ नहीं है सब मानते हैं मगर प्रूफ नहीं है तो हमारी सरकार ये नहीं कह सकती कि इसुक्रीस पिर से जिन्दा हुए होगे कोई सरकार ये हिम्मत नहीं कर सकती मर हमारे देश में सो करोड हिंडूों के होते हुए भी कॉंग्रेस सरकार ये कहने की हिम्मत कर सकती है ये कॉंग्रेस सरकार ने सुप्रिम कौट में कहा था कोई नेता ने भासण में नहीं कहा था कि रामयोध्या में पेदा हुए ऐसा कोई पुरूफ नहीं है तो मैं यह पुछना चाहता हूँ यह कॉंग्रेस सरकार को कि मोतिलाल नहरू का बर्शर्डीपेट दिखाई है अगर आप मोतिलाल नहरू का बर्थ सर्डिवेट दिखा भी सकते हैं तो मोतिलाल नहरू के पिताजी का कोई बर्थ सर्डिवेट दिखाई है अब जब आप मोतिलाल नहरू के पिताजी का या मोतिलाल नहरू का बर्थ सर्डिवेट नहीं दिखा सकते और जब आपकी सरकार में देश के सेना अध्यक्ष जो की लस्करी अस्पताल में पैदा हुए थे उसकी डेक्टोप पर आप कंफर्म नहीं कर सकते और आप कहते हैं कि राम के जन्वका कोई हमारे पास अधिकृत प्रूफ नहीं है जबकि आपके सेना अध्यक्स के जन्वक आपके पास कोई अधिकृत तारिख नहीं है तब आप राम के लिए ऐसी बात करते हो दुख होता है और आक्रोश भी होता है कि हम हिंदू है क्या हम क्या करते है हमारी कोई उखात नहीं है सो करोड होते हुए भी इस देश में हम भिखारी है कोई भी पॉलिटिकल पार्टी ऐसी हिम्मत के से कर सकती है कि सो करोड हिंदूों के सीने में ये ऐसी गंदी बात डाल सकती है वो बात सिर्फ कॉंग्रेस से नहीं सुरू होती है कॉंग्रेस से खतम होती है बात सुरू हुई थी बाजब के जमाने में बाजब ने नक्षे बनाए कि लंका और भारत के बीच से आने जाने का स्वोटकट हो वही DMK के नेता उस समय बाजपई की सरकार में बेटे थे यह जो DMK है जविड मुनत्र कजगम करके कुछ पार्टी है DMK पार्टी उसके स्तापक थे उनका नाम राम से था और उसकी पार्टी हिंदूों की और ज्यादा अतर भ्रामिनों की खिलाप खड़ी हुई है यह जो प्रोजेक्ट है वो कोई भाइदे वाला प्रोजेक्ट नहीं है मैं नहीं समझता हूँ कोई पुर्व पस्चिम भारत के बीच रोज पचास बड़े जहाद पसार होते हो नहीं होते होके पचास भी नहीं होते होके मैं ज्यादा से ज्यादा बोल रहा हूँ और उन्हें समझ लो कि 600 किलोमेटर 700 किलोमेटर घूम के जाना पड़ता है वो भी मैं सबसे ज्यादा के रहा हूँ इतना भी नहीं होगा अगर बीच में राम से तू तोड़के जो हिंदूों की आस्ता का केंद्र है उसे तोड़के ये डिस्टन्स कम किया जाता है तो भाइदा क्या है पचास जहाद आते जाते है वो ज्यादा से ज्यादा 500 किलोमेटर की और मुसापरी कर ले पच्ची सो किलोमेटर हो गए वो पच्ची सो किलोमेटर के लिए जो डिसल चाहिए वो सरकार मुभत देजे सब जो भी जा जाए जाए उससे डिसल मुभत देजे तो भी यह अबचो रूपय का जो खर्च हो रहा है उससे बहुत कम खर्च उसके इंटरेस के इंटरेस में से भी यह खर्च निकल सकता है मर करुणानी धी हमारे हिंदुओं की जो आस्ता है उसे तोड़ना चाहते है उसे उसे अनन्द आता है हिंदू होते हुए भी वो हिंदुओं को दुख देना चाहता है कोई मुस्लिम शासक भी यह नहीं करता तो डीम के कहने से कॉंग्रेस यह कर रही है और कॉंग्रेस डरती नहीं है मेरा केना यह है कि कॉंग्रेस को करोड हिंदुओं को कंसिडर नहीं कर रही है यह मेरा सबसे बड़ा दर्द है जब मुसल्मानों की बात आती है जब ख्रिश्यनों की बात आती है लगुमति की बात आती है तो कॉंग्रेस सब कंसिडर करने के लिए तयार है मुझे दूख ये भी हो रहा है कि कॉंग्रेस में बेटे हुए बाकी के इतने सारे नेता है वो नेताओं में से किसी का खुल नहीं खुलता कॉंग्रेस के कोई MLA, MP, कोई चीप मिनिस्टर, कोई पार्टी प्रेसिडेंट ये कहने को तयार नहीं कि नहीं मैं इसका विरोध करता हूँ मैं हिंदू हूँ मैं इसका विरोध करता हूँ कि ये राम से तू नहीं तुटना चाहिए राम से तू राष्ट्रिय स्मारक बनना चाहिए अगर यह नहीं कह सकते तो क्या वो गुलाम है सब के सब कॉंग्रेस में गुलाम भरे हुए और हमें भी सोचना चाहिए हिंदूओं को भी सोचना चाहिए कि कब तक हम कॉंग्रेस हमको गालिया देती रहे हमारे खिलाप डिसीजन लेती रहे और हम उसे वाड़ करें मैं कॉंग्रेस को अच्छी बार डिमानता हूँ और जब भात धर्म की आ जाती है पता नहीं कॉंग्रेस केसे बिहेव करती है कॉंग्रेस जो हाल रही है पूरे देश में उसका कोई दुसरा वज़ा नहीं है वो अगर टथस्त होती वो सही माहिन में सेक्टूलर हो जाए तो कोई हिंदू को कोई हर्ज नहीं है मर जहां हिंदूों को गाली देनी है जहां हिंदूों को आहत देना है जहां हिंदूों को ठेस पहुचानी है वहाँ वो रुकती नहीं है जान बुछ के हिंदूों को गुच्सा आजा ऐसी बाग वो करती है बातला हाउस में तो मुसल्मान मर गए एक इस्पेक्टर भी मर गया अब कॉंग्रेस के नेता कह रहे है उनके ही सरकार के खिलाब के यह एनकाउंटर गलत था मतलब मरने वारे सही जे और जो इस्पेक्टर मर गया सही जो कया जोड़ था उसके खिलाब कॉंग्रेस में कोई कुछ बोलता नहीं है तो यह कॉंग्रेस की नेती है जो पिछडी ही जा रही है पिछडी ही जा रही है और जब इन्होंने यह सुपरिम कॉ resilient में कहा कि हम यह कनफरम नहीं करते हैं हम इसे इसका जवाब भी देना नहीं चाहते हैं तब एक हिंदू होने के नाते मेरा खुंदो खुल रहा है मैं विरोद करता हूँ मैं कॉंग्रेस की इस निटी को कंडेम करता हूँ मैं ये बात मानने को तैयार नहीं के कोई प्रूफ नहीं है नहीं होगा प्रूफ प्रूफ नहीं मिलेंगे धर्म की कोई बात के प्रूफ नहीं होते टैन कमांडमेंट्स भी एकी मसिया ने सुनी उन्होंने आके कहा कि मुझे ये टैन कमांडमेंट्स मिले है किसी नहीं कहा कि प्रूफ लाओ कि तुमने ये भगवान से सुनी है क्या प्रूप है मैं यहुदी समाज को पुशना चाहता हूँ क्या प्रूप है आपके पास कि ये 10 commandments भगवान से ही मिली है नहीं है बगर मैं भी मानता हूँ कि ये जो 10 commandments है वो भगवान की ही बात है भगवान ने ही कई है मैं पोप से कहूँगा कि प्रूप ले आओ कि इसू क्रिस्ट वदस्तम पर चड़ने के बाद 4 दिन के बाद फिर जिन्दा हुए थे medical proof चाहिए FSL का report चाहिए उस समय की जो police थी उसका confirmation चाहिए नहीं है नहीं है कोई प्रूप नहीं है में हिंदू होते हुए भी मानता हूं कि इसू फिर से जिन्दा हुए थे और आज भी जिन्दा है क्योंकि ये मानने था की बात है अब ये कहना कि राम हुए थे के नहीं हुए ये बेवकूफ जो है मदरास में बेठा हुआ वो कह रहा था कि राम के भास nighree कौन सी थी के इन्होंने bridge बाच्द है यह करूणा नहीं थी काले गोगल्स वाला कह रहा था मैं करूणा नहीं थी को पुछना चाहता हूं कि तेरे पास political science की कौन सी डीगरी है मैं तो be a with political science बढ़ा हूं अब तू कहां से पोलिटिक्स में आ गया तेरे पास तो कोई निगरी नहीं है पढ़ा ही नहीं हो गासा है शकल से तो लगता नहीं कि वो बढ़ा है पुछ मैं करुणा जिदी को पुछना चाहता हूँ कि ताजमाल तो आपके सामने खड़ा है दरिया में डूब नहीं गया ताबने खड़ा है ताजमाल जब बना तो उनके जो कालिगर थे उनके जो आर्किडेक्ट थे जो डिजाइनर थे उन में से किसी के पास कोई निगरी नहीं थ आती थी इसलिए ताजमाल इतना सुन्दर भव्या और इतना मजबूत बना आपकी कोई गोलेट से उनेर्सिटी से पढ़ कर कोई यह ताजमाल तो बना के दिखा दे तो हिंदू समाज के लिए जब गंदी बात होती है या कोई भी धरम के लिए कोई गंदी बात करता है मेरा खुन खुलूत है धरम कोई प्रूप की बात नहीं है धरम आस्ता की बात है मान्यता की बात है जब सो करोड लोग कह रहे हैं कि रामने पूल बनाया तो बनाया कोई प्रूप नहीं होंगे और ना ही भारत की सरुष्य दालत को ये हक है कि 100 करोड की जंता जो कह रही है उसके खिलाब कुछ बात करे सुप्रिम कोड को भी अतिकार नहीं है यह हमारी आस्ता का सवाल है 100 करोड लोगों कह दिया, 100 कह दिया और हमी से हम सो करोड लोगों की वज़े से सरकार बनती हैं हम सो करोड लोग खड़े हैं तो सर्वोच्य अदालत खड़ी होती है हमें आहद देने की न सरकार को अधिकार है ना हमें आहद करने का सुप्रिम कोड को अधिकार है तो मैं कंडेम करता हूँ, मैं सरकार की इस बात की कड़ी आलोचना करता हूँ, अपना विरोध प्रतशिक करता हूँ, कि नहीं, यगर आप ये नहीं भी करोगे, कॉंग्रेस राम सेतु को अपना भारतिय स्मारक नहीं बनाना चाहती, राष्टिय स्मारक नहीं बनाना चाहती होगा अगले 10-15 साल में कोंग्रेस का स्मारक बन जाएगा कोंग्रेस का स्थित्व मिट जाएगा सो करोन लोगों के साथ आप खिलवार नहीं कर सकते सीती बात में बस आज इतना ही कलम फिर मिलेंगे